नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। प्यार के लिए सरहद पार जाने वाली अंजू चार महीने बाद बुधवार को पाकिस्तान से भारत लौट आई। बुधवार को अटारी वाघा बॉर्डर के रास्ते भारत में दाखिल हुई। उसे बीएसएफ कैंप में रखा गया। बाद में दिल्ली एयरपोर्ट से उसकी तस्वीरें सामने आई। यहाँ मीडिया से बातचीत में उसने कोई भी कमेंट करने से मना कर दिया। इससे पहले अटारी बॉर्डर पर मीडिया से बातचीत में इतना जरूर कहा, मैं खुश हूँ। अंजू भिवाड़ी राजस्थान में पति बच्चों के साथ रहती थी। उसका मायका ग्वालियर के टेकनपुर में है। अंजू के गांव के वीर सिंह गुर्जर ने बताया कि गांव के अंदर वो घुस नहीं सकती, इतना भरोसा है। उसे गांव वाले घुसने नहीं देंगे। पिता भी उसे साथ नहीं रखना चाहते। पिता गया प्रसाद थॉमस ने कहा, जिस दिन वो यहाँ से गई थी उसी दिन से हमारे लिए मर गई। अब उससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। अंजू राजस्थान में अलवर जिले के भिवाड़ी में पति अरविंद और दो बच्चों के साथ रहती थी। वह टूरिस्ट वीज़ा पर पाकिस्तान घूमने गई थी। बाद में पता चला कि उसने खैबर पख्तूनख्वा में रहने वाले नसरुल्लाह से निकाह कर लिया। अंजू से फातिमा बन गई। पाकिस्तान में दोनों के प्री वेडिंग शूट और निकाह के फोटो भी सामने आए थे। अंजू की फेसबुक के जरिए नसरुल्लाह से दोस्ती 2020 में हुई थी। 20 जुलाई 2023 को अंजू पति अरविंद से कहकर गई थी कि वह सहेली से मिलने जयपुर जा रही है। तीन दिन बाद 23 जुलाई को मीडिया से खबरें आई कि अंजू अपने प्रेमी नसरुल्लाह से मिलने पाकिस्तान पहुंच गई है। 25 जुलाई को अंजू ने नसरुल्लाह से निकाह किया था। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।